आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है समाकलन x प्लस तीन बटा x प्लस चार का होल स्क्वायर डी एक्स बराबर डॉट डॉट डॉट। यहाँ पर देखिए क्या करना है, हमें यहाँ पर इस रिक्त स्थान को भरना है। तो चलिए प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पे उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ पर समाकलन का मान ज्ञात करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इसका मान ज्ञात करने के लिए सबसे पहले समाकलन के मान को हम यहाँ पर i मान लेते हैं। तो i बराबर हमारे पास क्या आ जाएगा, हमें मिलेगा i बराबर समाकलन x प्लस तीन बटा x प्लस चार का होल स्क्वायर डी एक्स, ये आ जाएगा हमारे पास। अब देखिए हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर अंश में इसको i का मान ज्ञात करने के लिए हम अंश में यहाँ पर एक को जोड़ेंगे और एक को घटाएंगे। तो देखिए क्या आ जाएगा, हमें मिलेगा यहाँ से, हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे i बराबर समाकलन, देखिए एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तीन एक, तीन और प्लस एक यानी चार, तो यहाँ पे लिखेंगे x प्लस चार और एक को घटा देंगे तो माइनस एक, और हर में देखिए क्या है, x प्लस चार का होल स्क्वायर डी एक्स, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर समाकलन को दो भागों में बांट लेंगे। किस प्रकार, हमें क्या मिलेगा, i बराबर समाकलन x प्लस चार बटा x प्लस चार का होल स्क्वायर माइनस समाकलन डी एक्स बटा क्या आ जाएगा, यहाँ पे भी डी एक्स आएगा, यहाँ पर क्या आ जाएगा डी एक्स बटा x प्लस चार का होल स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए x प्लस चार बटा x प्लस चार का होल स्क्वायर, तो एक हर में से यहाँ पे एक स्क्वायर का x प्लस चार कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारे पास आ जाएगा i बराबर समाकलन डी एक्स बटा x प्लस चार माइनस डी एक्स बटा क्या कितना आ जाएगा यहाँ पर x प्लस चार का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर i का मान ज्ञात करने के लिए यहाँ पे x प्लस चार को क्या मान लेंगे, u। तो क्या लिखेंगे, माना u बराबर क्या आ जाएगा हमारे पास x प्लस चार, तो डी यू बटा डी एक्स का मान क्या आ जाएगा हमारे पास एक, डी यू बटा डी एक्स का मान आ जाएगा एक। तो हम यहाँ से डी यू किसके बराबर लिख सकते हैं, हम यहाँ से डी यू बराबर लिख सकते हैं डी एक्स के, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, x प्लस चार के स्थान पर रखेंगे u और डी एक्स के स्थान पर रखेंगे डी यू। तो हमें यहाँ से देखिए क्या मिलेगा, हमारे पास आ जाएगा i बराबर समाकलन डी यू बटा u माइनस समाकलन डी यू बटा x प्लस चार का होल स्क्वायर यानी u का स्क्वायर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, समाकलन करेंगे। तो डी यू बटा यू का समाकलन क्या होगा, लॉग मापांक u, यहाँ लॉग का बेस e है, माइनस यहाँ पर इसका क्या होगा, डी यू बटा यू स्क्वायर का इसका होगा माइनस का एक बटा यू प्लस सी। तो यहाँ से देखिए अब हम क्या करेंगे, u बराबर क्या माना है x प्लस चार, तो इसके स्थान पर रखेंगे तो हमें क्या मिलेगा, i बराबर लॉग मापांक में क्या आ जाएगा एक्स प्लस चार, तो यहाँ लिखेंगे एक्स प्लस चार माइनस माइनस ये हो जाएगा प्लस, प्लस का एक बटा यू यानी एक बटा एक्स प्लस चार प्लस सी। तो ये हमारे प्रश्न का देखिए यहाँ पर अभिष्ट उत्तर आ गया। तो यहाँ पे हमारा प्रश्न हल होता है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।